Hello everyone, NetHunter एक Android open source penetration testing platform है जिसे काली Linux के उपर बेस करके बनाया गया है तो आज के वीडियो में आपको दिखाऊंगा कैसे specific Android device के लिए NetHunter kernel बिल्ट किया जाता है तो वीडियो शुरू करने से पहले, make sure कि आपका device का bootloader unlocked है, custom recovery installed है और सबसे important step प्लीज make an Android backup before flashing the kernel TWRP recovery से अपने EFS को जरूर backup कीजिए और कोई अच्छी जगा पे save करिए So let's make the NetHunter kernel तो सबसे पहले आपको अपने PC पे कोई भी Linux operating system इंस्टोल करना होगा उसके लिए आप Oracle VirtualBox और VMOir यूज़ कर सकते हैं VMBox में Linux कैसे इंस्टोल करते हैं यह अगर आपको नहीं पता है तो I button पे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं As Linux operating system यहाँ पर मैं काली Linux यूज़ कर रहा हूँ लेट्स ट्रॉप आ टर्मिनल शेल अब रिपोजिटरी को अप्डेट कीजिए टाइप अप्डेट अप्डेट देन टाइप apt install git तो यहाँ पर मैं git यूज़ करके nethunter project को क्लोन करूंगा मेरे वीडियो डेस्क्रिप्शन में आपको gitlab nethunter project का लिंक मिल जाएगा तो इस लिंक पर जाएए फिर क्लोन पर क्लिक किजिए देन क्लोन उइड एस्टी टीपेस जोप्शन है उसको कॉपी कीजिए देन टाइब किट क्लोन और जो वबसाइट अपने कॉपी किया था वो पेस्ट कीजिए तो गाइज यहाँ पर दो जीवी का पोजेक्ट क्लोन होने वाला है तो थोड़ा टाइम लगेगा पूरा डाउनलोड होने में हुआ है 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 हंड़ेड परसेंट क्लोन होने के बाद अपने डिरिक्टरी को चेंज करके काली नेट अंटर पोजेक्ट में जाए है टाइप एलेस यहाँ पर आपको डिरिक्टरी चेंज करके नेट अंटर इंस्टॉलर पर जाना होगा तो गाइज यहाँ पर आपको स्कृप्ट फाइल मिलेगा बिल्ड पाइफाई यहाँ पड़ है यह एक पाइथन फाइल है जिसे हम कुछ देर ही में रन कराएंगे make sure कि python 3 installed है अगर python 3 installed नहीं है तो install कीजिए इस command से apt install python 3 so python file run करने से पहले आपको bootstrap sh file दिख रहा होगा उसे पहले run करना होगा तो type sh dot slash bootstrap dot sh अगर आप experimental devices को यूज करना चाहते हो तो type y would you like to grab the full history of device type no could you like to use ssh type n तो इसके बाद device clone होगा सारे supported and experimental devices का रांज इस devices folder के अंदर डाउनलोड होने वाला है यह पर 1.5 GB का data डाउनलोड होगा तो थोड़ा टाइम यहां भी लागेगा डाउनलोड कॉंप्लीट होने के बाद अब हम build.py फाइल को रांड कर सकते टाइप python3 build.py-h इस कोमेंड से आपके पास help message शो होगा यहां पर आप देख सकते सारे usage details में लिखा है सारे allowed device का name लिखा है अगर आपको अपने android devices का code name नहीं बता है तो आप just google कर सकते और आप cpu-z install करके उससे आप अपने devices का code name model name देख सकते तो यह पर आपको dash d type करके device का name type करना होगा मेरे देवाइस है one plus six तो आपको चूज़ दा one plus six oxygen OS अब आपको अपका current android version type करना होगा मैं android 10 यूज कर रहा हूँ तो इसलिए के मैं dash q type करूँगा मैं सिर्फ kernel create करूँगा तो मैं choose करूँगा build kernel installer only so मैं type करूँगा dash k तो सारे usage ठीक से type करने के बाद hit on enter तो यह हमारा zip file जिसके अंदर हमारा nethunter के करने है तो डिरेक्टरी पे चलते है जहां पर यह फाइल से भूआ है काल निटहंटर प्रोजेक्ट निटहंटर इंस्टॉलर और यह है अमारा zip file जो है हमारा nethunter kernel अब इसको अपने डिवाइस पे कॉपी कीजिए और फ्लाश करने के लिए रेडी हो जाई है तो गाइस अगर आप स्टॉक करनेल पे हैं और मैजिस्क इंस्टॉल है तो पहले मैजिस्क अनिंस्टॉलर zip flash करके मैजिस्क को अनिस्टॉल कीजिए उसके बाद nethunter kernel को फ्लाश कीजिए अब आप Magisk इंस्टॉल कर सकते हैं अगर आप Magisk को अनिस्टॉल ना करके न्यू करनेल फ्लैश कटते हैं तो बूटलू फोने का डड़ होता है तो गाइस ये था आज का वीडियो आई होप आप सबको वीडियो पसंद आया होगा प्लिस्ट्राब लाइस ये अच्छाब लाइस को अनिस्टॉल में अच्छाब लाइस आप